Hello student, this is question number 3 of exercise 1.4 of NCERT class 7 chapter 1 integer. So the question 3 is fill in the blanks. हमें blanks दिए हैं, हमें इनको fill करना है। So the A part is 369 divided by blank is equal to 369. मैं 369 को किससे डिवाइड करूं कि मुझे 369 ही वापस मिल जाए। तो हमने पढ़ा है कि अगर कोई इंटीजर ए है, अगर हम इसको डिवाइड करेंगे 1 से तो हमें वही इंटीजर मिल जाता है। It means अगर हमें सेम इंटीजर चाहिए तो हम उसे किससे डिवाइड करेंगे, उसे डिवाइड करेंगे 1 से। तो यहाँ पर भी हम इसको 1 से डिवाइड करेंगे 369 को, तो हमें वही इंटीजर मिल जाएगी। Now the B part is minus seventy five divided by by blank is equal to minus one. हमें यहाँ पे माइनस वन चाहिए। इसका मतलब है कि मैं इसको 75 से ही अगर डिवाइड करूँगी तो आंसर क्या आएगा, माइनस में, क्योंकि ये हमें यहाँ पे माइनस में है तो ये तो माइनस होगा नहीं। अगर ये भी माइनस होगा तो क्या होता है, minus divided by minus is equal to plus, but हमें ये माइनस में चाहिए, एक ऑलरेडी नेगेटिव है तो दूसरा हम पॉजिटिव रखेंगे, तभी माइनस प्लस माइनस में आंसर आएगा। और सेम ही नंबर से अगर हम डिवाइड करेंगे तो वन आएगा। Now the C part is minus two zero six divided by blank is equal to one. Again वही सेम है बी पार्ट वाला, बट यहाँ पे हमें वन चाहिए पॉजिटिव में और ये हमें ऑलरेडी नेगेटिव में दिया हुआ है, तो हम इसको नेगेटिव टू ज़ीरो सिक्स से डिवाइड करेंगे, क्योंकि minus divided by minus is equal to plus में आंसर आता है, तो इसलिए हम इसको माइनस टू ज़ीरो सिक्स से डिवाइड करेंगे। Now the D part is minus eighty seven divided by blank is equal to eighty seven. हमें एटी सेवन चाहिए बट ये यहाँ पे माइनस में है एटी सेवन, तो हम इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई सॉरी डिवाइड करेंगे, तो जब माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा इसलिए यहाँ पे ये पॉजिटिव में आ जाएगा। E part blank divided by one is equal to eighty seven, यानी कि वन से कोई इंटीजर डिवाइड हुआ है तो ये आया, it means यही वो नंबर है एटी सेवन, जिसको हम वन से डिवाइड करेंगे तो वही नंबर आ जाएगा eighty seven. F blank divided by forty eight is equal to minus one, यहाँ पे हमें नेगेटिव में आंसर चाहिए तो हम क्या करेंगे, माइनस फोर्टी एट कर देंगे इसको, क्योंकि माइनस प्लस तभी माइनस आएगा। Now the E G part is twenty divided by blank is equal to minus two. तो हमें नहीं पता कि किस नंबर से इसको आ, कौन सा नंबर जब ट्वेंटी को डिवाइड करेगा तो माइनस टू आएगा, तो हम क्या करेंगे, इसी को डिवाइड कर लेते हैं ट्वेंटी से, तो टू वन ज़ा टू ज़ीरो ज़ीरो तो आया टेन। लेकिन हमें यहाँ पे नेगेटिव में चाहिए, ये ऑलरेडी पॉजिटिव है तो हम इसको नेगेटिव में लिखेंगे, तभी तो प्लस माइनस माइनस होगा। So the answer is minus ten. H part is dash divided by four is equal to minus three. Again यहाँ पे आंसर माइनस थ्री है और यहाँ पे माइनस नहीं है, it means जो आंसर आना है वो माइनस में तो आना ही आना है, बट क्या आना है, तो हम कैसे बताएंगे कि आ, किस नंबर को जब हम फोर से डिवाइड करते हैं तो थ्री आता है, तो ट्वेल्व वो नंबर है ना, फोर थ्री से ट्वेल्व होता है। जब फोर को ट्वेल्व को हम फोर से डिवाइड करते हैं तो आंसर आता है थ्री, और हम माइनस ट्वेल्व लेंगे क्योंकि हमें थ्री किस में चाहिए, नेगेटिव में, तो हम माइनस ट्वेल्व लिखेंगे। So this is fill in the blanks. I hope आपको समझ आ गया होगा। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक गुड बाय।